नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी मेथी के फायदे और नुकसान के बारे में जानते हैं। मेथी एक बहुत ही मशहूर जड़ी बूटी है और अपने अतुलनीय औषधीय गुणों की वजह से यह आयुर्वेद में भी बहुत ही प्रचलित रूप से इस्तेमाल की जाती है। मेथी में अनेक प्रभावशाली फाइटोन्यूट्रिएंट्स के साथ साथ लौह, मैग्नीशियम, फास्फोरस, मैग्नीज एवं तांबे जैसे खनिज भी उच्च मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा यह विटामिन बी सिक्स से भी निहित है। मेथी के बीज में प्रभावी रोगाणुरोधी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी, मधुमेह विरोधी और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। मेथी के बीज खाना पकाने के लिए और साथ में ही औषधीय प्रयोजनों के लिए उपयोग किए जाते हैं। मेथी के बीज एक तीखे स्वाद और खुशबू के लिए जाने जाते हैं। आइए अब हम सभी मेथी के फायदों के बारे में जानते हैं। मेथी के बीज के फायदे हैं सबसे पहले तो बेहद ही मशहूर स्किन के लिए। मेथी के चमत्कारी पिटारे में त्वचा के लिए भी अनेक औषधीय गुण होते हैं। इसकी एंटीऑक्सीडेंट गुणवत्ता त्वचा को फ्री रेडिकल्स की क्षति से बचाती है और त्वचा पर आने वाले बुढ़ापे के लक्षणों से छुटकारा दिलाती है। झुर्रियों के अलावा मेथी अपने एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों की वजह से फोड़े, एक्जिमा एवं जली हुई त्वचा को ठीक करने के लिए भी उपयोगी है। यह जिद्दी निशानों, स्कार्स से भी छुटकारा दिलाने में सक्षम है। त्वचा के निखार एवं स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए आप एक चम्मच मेथी के बीज को सादे दही में मिक्स करके एक पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं, 30 मिनट तक प्रतीक्षा करें और फिर इसे हाथ की उंगलियों का इस्तेमाल करके स्क्रब करते हुए धो लें। इससे चेहरे से मृत त्वचा की कोशिकाओं को दूर किया जा सकता है। अंत में ठंडे पानी से अपना चेहरा धो लें। यह प्रक्रिया सप्ताह में एक बार दोहराएं। मेथी के फायदे बालों के लिए। उच्च मात्रा में प्रोटीन निहित होने की वजह से मेथी को बालों के विकास के लिए भी उत्तम माना जाता है। इसमें निहित प्रोटीन बालों को घना तो बनाता ही है, परंतु साथ ही में उन्हें स्वस्थ एवं मजबूत भी बनाता है। यह बालों के रोम, जो बालों के झड़ने के इलाज के लिए महत्वपूर्ण हैं, इनके पुनर्निर्माण में भी मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद लेसिथिन आपके बालों की नमी को बनाए रखता है। बालों को घनत्व एवं मजबूती प्रदान करने के लिए आप पर्याप्त मात्रा में नारियल के दूध के साथ मेथी के बीज पाउडर के दो बड़े चम्मच के मिश्रण से एक पेस्ट बना लें। यह पेस्ट अपने सिर और बालों पर लगाएं। इस पेस्ट को कम से कम 30 मिनट के लिए अपने बालों और सिर पर लगे रहने दें और अपने बालों को शैम्पू की मदद से धो लें। सप्ताह में एक बार इस प्रक्रिया को ज़रूर दोहराएँ। इसके अलावा मेथी के औषधीय गुण मधुमेह को भी नियंत्रित करने में बेहद ही कारगर साबित होते हैं। मेथी के बीज शुगर के रोगियों के लिए अत्यंत फायदेमंद हैं। इसका हाइपोग्लाइसेमिक गुण रक्त में शुगर के स्तर को कम करने में सहायक है। इसके अलावा इसमें निहित फाइबर कार्बोहाइड्रेट इसमें इसके अलावा इसमें निहित फाइबर कार्बो इसके अलावा इसमें निहित फाइबर कार्बोहाइड्रेट एवं शुगर के अवशोषण को धीमा करता है। विटामिन और पोषण अनुसंधान के इंटरनेशनल जर्नल में प्रकाशित 2009 के एक अध्ययन में पाया गया कि मेथी के बीजों का हाइपोग्लाइसेमिक और हाइपोलिपिडेमिक प्रभाव टाइप टू मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इस अध्ययन से पता चलता है कि गर्म पानी में भिगोए हुए 10 ग्राम मेथी के बीज का सेवन उच्च रक्त शर्करा को नियंत्रित करने में मददगार हो सकता है। औषधीय खाद्य के जर्नल में प्रकाशित एक 2009 के अध्ययन के अनुसार मेथी के बीज से बने हुए खाद्य पदार्थ का सेवन करने से शरीर को इंसुलिन प्रतिरोध में मदद मिल सकती है। उच्च रक्त शर्करा को कम करने के लिए रात भर एक गिलास पानी में एक से दो चम्मच मेथी के बीज भींगने या फिर फूलने के लिए छोड़ दीजिए। अगली सुबह खाली पेट में उस पानी को पी लीजिए और मेथी के बीज को चबाकर खा लीजिए। रोजाना इस प्रक्रिया को आपको दोहराना है। आप मेथी के आटे से बेक्ड सामग्री भी खा सकते हैं। मधुमेह की दवाइयों के साथ मेथी के बीज का सेवन करने से आपके रक्त में शुगर का स्तर बहुत कम हो सकता है। इसीलिए मेथी के बीजों का सेवन करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। मेथी खाने के एक अन्य लाभों में से मशहूर लाभ है कि ये स्त्रियों के स्तन में दूध बढ़ाने में सहायक होता है। शिशुओं को स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए भी मेथी के बीजों का सेवन करना फायदेमंद माना जाता है। यह गैलेक्टागॉग्स का एक बहुत ही अच्छा स्रोत माना जाता है, जो स्तन के दूध उत्पादन को उत्तेजित कर दूध की मात्रा में बढ़ोतरी लाता है। मेथी के बीज एवं पत्तियां दोनों ही इस कार्य के लिए उत्तम माने जाते हैं। 2011 में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार गैलेक्टागॉग्स की चाय पीने से माओं की दूध की मात्रा में तो बढ़ोतरी आती ही है, परंतु साथ ही में यह उसकी गुणवत्ता को भी बढ़ाता है। यह नवजात शिशु को स्वस्थ वजन ग्रहण करने में भी मदद करता है। इसमें विटामिन और मैग्नीशियम होते हैं जो दूध की गुणवत्ता में सुधार लाते हैं और शिशु के समग्र स्वास्थ्य में वृद्धि लाते हैं। यह बच्चा पैदा होने के बाद वात के कारण मोटापा एवं शरीर के दर्द जैसे समस्याओं का भी हल है। स्तन दूध की मात्रा एवं गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए आप रात भर एक कप पानी में एक चम्मच मेथी के बीज भींगने के लिए छोड़ दीजिए। अगली सुबह कुछ मिनट के लिए बीज के साथ साथ पानी उबाल लीजिए और फिर इसे छान लीजिए। इसे हर सुबह पीजिए। आप कुछ ताज़े मेथी के पत्तों का भी सेवन सूप एवं सलाद के साथ कर सकते हैं। दूध का प्रवाह बढ़ाने के लिए आप मेथी के बीज का एक कैप्सूल कम से कम 500 मिलीग्राम रोजाना दिन में तीन बार ले सकते हैं। हमेशा पहले एक डॉक्टर से परामर्श कर लें, इसके बाद ही इसका सेवन करें। यदि आपके शिशु को डायरिया होने का संकेत दिखाई दे तो इसका सेवन करना रोक देना चाहिए। यदि आप अस्थमा या फिर मधुमेह की बीमारी से ग्रस्त हैं तो मेथी के बीज का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से अवश्य परामर्श कर लें। मेथी दाने के गुण हैं कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बेहद ही कारगर। मेथी के बीज में कोलेस्ट्रॉल को कम करने की भी क्षमता होती है। इसमें निहित घुलनशील फाइबर पचे हुए खाने के चिपचिपेपन को बढ़ाकर शरीर में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में सहायता करते हैं। हानिकारक कोलेस्ट्रॉल रक्त धमनियों में रुकावट पैदा कर सकता है और प्रभावित व्यक्ति को दिल का दौरा या फिर स्ट्रोक हो सकता है। और मेथी के बीज हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को कम करने में अत्यंत सहायक हैं। उच्च कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने के लिए रोजाना दो औंस मेथी के बीजों का सेवन करने की सलाह दी जाती है। सूखे मेथी के बीजों को भून लें और फिर उसे पीसकर चूर्ण बना लें। आप इस चूर्ण का इस्तेमाल खाने पर छिड़क कर या फिर पानी के साथ कर सकते हैं, आपको लाभ मिलेगा। मेथी का एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण बेनिफिट है कि ये आपके हृदय को स्वस्थ रखता है। मेथी के बीज में अच्छे एंटीऑक्सीडेंट एवं हृदय संरक्षण गुण पाए जाते हैं, जो समग्र हृदय स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए फायदेमंद है। यह रक्त प्रवाह को नियमित कर ब्लड क्लाट से बचाव करता है और रक्तचाप को भी कम करने में सहायता करता है। इसके अलावा यह रक्त लिपिड स्तर पर अपने सकारात्मक प्रभाव के कारण के जोखिम को भी कम करता है। साथ ही में यह रक्त शर्करा और मोटापा, जो कि हृदय रोग के दो प्रमुख कारक हैं, इनको नियंत्रित कर हृदय रोग के खतरे को बहुत हद तक कम कर सकता है। हृदय स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए रोजाना एक दो कप मेथी के बीजों की चाय पीजिए। मेथी के बीज की चाय बनाने के लिए आप डेढ़ से दो कप पानी में एक चम्मच मेथी के बीज मिलाइए। इसे पाँच मिनट के लिए उबाल लीजिए और फिर छान लीजिए। स्वाद के अनुसार इसमें शहद मिलाकर अपनी चाय में मिठास घोल लीजिए। मेथी के बीज का लाभ दवाएं एवं कब्ज से छुटकारा पाने के लिए। मेथी के बीज में अच्छी मात्रा में घुलनशील फाइबर पाया जाता है, जो कब्ज से राहत दिलाने में बहुत अच्छा सहायक है।
यह अपच एवं पेट में हो रहे दर्द से आराम दिलाने में भी मददगार है। इसके अलावा यह पेट एवं आंत में हो रही अम्लता, जलन एवं सूजन का भी एक अच्छा उपचार है। कब्ज से राहत पाने के लिए आप मल त्याग क्रिया को नियमित करने के लिए रोजाना सोने से पहले एक गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच मेथी के बीज का पाउडर मिलाकर पीजिए, आपको लाभ होगा। छोटे बच्चों में कब्ज का उपचार करने के लिए मेथी के बीज का उपयोग नहीं करना चाहिए। मेथी दाने के फायदे हैं सर्दियों में बेहद उपयोगी। मेथी के बीज में अच्छे एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो शरीर को फ्लू एवं सर्दी से लड़कर उन्हें मात देने में सहायता करते हैं। इसमें प्रभावशाली एंटीवायरल, जीवाणुरोधी और विभिन्न अन्य औषधीय गुण होते हैं जो आपको बीमार महसूस करने वाले सूक्ष्म जीवों को मारकर आपको प्रफुल्लित महसूस कराते हैं। यह गले के शोथ का भी एक सफल उपचार है और बुखार को भी कम करने में सहायक है। फ्लू एवं सर्दी का उपचार करने के लिए आप एक चम्मच मेथी पाउडर, नींबू का रस और कच्चे शहद को एक कंटेनर में मिक्स करें। इस मिश्रण का सेवन दो बार दैनिक सर्दी और फ्लू के लक्षणों से लड़ने के लिए करें। ठीक होने की गति को तीव्रता प्रदान करने के लिए मेथी की चाय दो या तीन बार एक दिन में पिएं। गले में खराश से छुटकारा पाने के लिए दिन में दो बार गर्म मेथी की चाय से कुल्ला करें, आपको लाभ होगा। मेथी के लाभ हैं मासिक धर्म में बेहद उपयोगी। मेथी में कुछ ऐसे यौगिक पाए जाते हैं जिनमें एस्ट्रोजन संबंधित गुण समाविष्ट होते हैं जो रजोनिवृत्ति संबंधित लक्षणों से आराम दिलाने में सक्षम हैं। यह यौगिक हॉट फ्लैशेस, अवसाद यानी कि डिप्रेशन और मूड में उतार चढ़ाव जैसे रजोनिवृत्ति के लक्षणों को कम करने में सहायक हैं। इसके अतिरिक्त इसमें उच्च मात्रा में निहित लौह रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन को उत्तेजित कर शरीर में आई खून की कमी को पूरा करता है। मासिक धर्म से संबंधित असुविधाओं को दूर करने के लिए दिन में दो बार मेथी से बनी हुई चाय पिएं। आप मेथी की पत्तियों का इस्तेमाल खाना बनाने में या फिर सूप और सलाद में भी कर सकते हैं। मेथी पाउडर के फायदे दिलाएंगे आपको जोड़ों के दर्द में राहत। विशेष रूप से मेथी के बीज गठिया के कारण हो रहे जोड़ों के दर्द के लिए फायदेमंद हैं। इसमें दियोसजेनिन नामक एक पदार्थ होता है जो जोड़ों में हो रहे दर्द से आराम दिलाने के लिए अत्यंत प्रभावी है। इसके अलावा मेथी के बीज में समाविष्ट लौह, कैल्शियम एवं फास्फोरस हड्डियों को पोषक तत्वों से संचित कर उन्हें स्वस्थ एवं मजबूत बनाता है।
इसमें अच्छे एंटीऑक्सीडेंट एवं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी पाए जाते हैं, जो जोड़ों में हो रही सूजन को कम करने में अति सक्षम हैं। जोड़ों के दर्द को कम करने के लिए रात भर एक चम्मच मेथी के बीज पानी में भींगने के लिए छोड़ दें। रोजाना सुबह इन स्वास्थ्यवर्धक बीजों को चबा चबा कर खाएं। मेथी के बीज के पाउडर एवं गर्म पानी से एक पेस्ट तैयार करें। प्रभावित क्षेत्र पर इस पेस्ट को लगा लें और सूखने पर इसे गर्म पानी से धो लें। दर्द न जाने तक इस प्रक्रिया को रोजाना दिन में दो बार दोहराएं, आपको लाभ होगा। तो ये तो थे अभी तक मेथी को खाने से होने वाले फ़ायदों से जुड़ी हुई जानकारियों के बारे में नॉलेज। लेकिन अब आइए हम जानते हैं कि अगर आप अत्यधिक मात्रा में मेथी का सेवन करते हैं तो आपको नुकसान क्या-क्या हो सकता है। सबसे पहले ज़्यादा मात्रा में मेथी का सेवन करने से बचें, क्योंकि इससे उबकन एवं दस्त जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इस जड़ी बूटी का पूरी तरह से उपयोग करने से पहले थोड़ी सी त्वचा पर इसका इस्तेमाल करके जांच कर लें कि आपको इससे एलर्जी या फिर जलन और चकत्ते तो नहीं हो रहे हैं। गर्भावस्था के दौरान इस जड़ी बूटी का प्रयोग ना करें। यदि आप किसी भी तरह की दवा ले रहे हैं तो अपने आहार में इस जड़ी बूटी को शामिल करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें, यह आपके लिए बेहद लाभकारी होगा। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए जो जानकारी लेकर के उपस्थित हुए थे वो मेथी के फायदों से लेकर के मेथी से होने वाले आपको नुकसान तक थी। आपको जितना ज़रूरी होता है कि आप जानें किसी भी औषधि के बारे में कि ये कितनी फ़ायदेमंद हो सकती है, उतना ही ये भी जानना ज़रूरी होता है कि इसको ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से आपको क्या नुकसान हो सकता है या फिर कौन सी बीमारी है तो आपको उन औषधियों का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोई भी औषधि हो वो एक रोग में फ़ायदेमंद होती है तो वहीं दूसरे रोग में उसका आपको लॉस भी हो सकता है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।